नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आज मैं कुछ ऐसे न्यूज़ पर आपको ले चलूंगा जो आपके इंसाइट को बढ़ाने वाले होंगे और आपको मार्केट में किन जगहों पर इन्वेस्ट करना चाहिए इसकी प्रॉपर जानकारी देंगे आपको। देखिए, मार्केट में जब भी इन्वेस्ट करिए पूरे सोच समझ के साथ इन्वेस्ट करिए। इसके लिए जरूरी है कि आपको स्टॉक्स का इंसाइट होना चाहिए, किस सेक्टर में क्या हो रहा है, किस स्टॉक में क्या हो रहा है। तो आज एक ऐसे ही राउंड अप के साथ मैं आपसे बात करने वाला हूं। देखिए, सबसे पहले शुरुआत करूंगा ऑटो सेल्स के साथ, जो कि ब्लूमबर्ग क्विंट पर छपा है। Auto sales November 2021 live, chip shortage drags M&M, Tata Motors sales, Maruti escapes. Mahindra and Mahindra और टाटा मोटर्स का सेल्स जो है ये नवंबर में गिर गया है क्योंकि चिप का शॉर्टेज चल रहा है। आपको पता है सेमीकंडक्टर चिप्स ऑटो के लिए काफी जरूरी कंपोनेंट होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स कंट्रोल्ड जितने भी डिवाइसेस होते हैं किसी भी ऑटो में, ऑटोमोबाइल में, उन सब के लिए सेमीकंडक्टर चिप्स का बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। उनके शॉर्टेज की वजह से पिछले तीन चार महीने छह महीने से शॉर्टेज चल रही है, उसकी वजह से ऑटो में स्लम्प है। और एमएनएम और टाटा मोटर्स का सेल भी नवंबर में इसलिए डिक्लाइन हुआ है क्योंकि चिप का शॉर्टेज था। मारुति ने इस चिप के शॉर्टेज को अच्छे से फेस कर लिया है, कोई शॉर्टेज नहीं रहा है इसका, एक्सपोर्ट मार्जिनली राइज हुआ है इसमें। कुल मिलाकर स्थिति अभी जो परफॉर्मेंस है वो फ्लैट रहा है। बात करना चाहूंगा टाटा पावर की। Tata Power's unit secure solar and battery projects worth rupees 945 crore. तो टा, टाटा पावर के यूनिट ने सोलर एंड बैटरी प्रोजेक्ट के लिए 945 करोड़ का ऑर्डर विन किया है। तो solar energy corporation of India limited ने टाटा सोलर सिस्टम्स लिमिटेड को 945 करोड़ का ऑर्डर दिया है। तो ये मानकर चलिए कि टाटा के स्टॉक में अगर ये रिफ्लेक्ट करेगा तो डेफिनेटली इसमें भी आपको एक बढ़िया बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। 4.8% आज हाई पे क्लोज हुआ है, दो सौ सत्ताईस रुपये पीस। देखिए, गौतम शाह जो हैं टेक्निकल एनालिस्ट हैं और ये फाउंडर भी हैं गोल्डी लॉक्स प्रीमियम रिसर्च के। तो इन्होंने जो चार पांच खास बातें कही हैं वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। इनका एक इंटरव्यू ब्लूमबर्ग क्विंट पर जारी किया गया है और उसमें जो बातें कही गई है मैं आपको बता रहा हूँ। ये काफी बुलिश हैं रियल एस्टेट सेक्टर पर और उसका प्रॉक्सी प्ले है सीमेंट सीमेंट सेक्टर। तो रियल एस्टेट और सीमेंट दोनों पर ये काफ़ी बुलिश हैं और इनका ये मानना है कि सीमेंट में भी पर्टिकुलरली तीन नाम इन्होंने बताए हैं। एक बताया है अल्ट्राटेक सीमेंट का, दूसरा अंबुजा सीमेंट का और तीसरा डालमिया का। रियल एस्टेट में कोई नेम एज सच इन्होंने नहीं लिया है। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा है कि इक्विटी में चूंकि फॉल हो रहा है तो अपना अपने पोर्टफोलियो का 15% के आसपास आपको गोल्ड सिल्वर में डालना चाहिए क्योंकि वहां पर रिकवरी ज़्यादा देखने को मिल सकती है। और उन्होंने ये भी बताया है कि जो बाकी मेटल्स हैं उसमें अभी हाथ नहीं डालना है क्योंकि वहाँ पर स्लम्प अभी ज़्यादा देखने को मिल सकता है, अभी पेन बाकी है वहाँ पर, थोड़ा सा और नीचे जा सकता है मेटल, तो वहाँ पर अभी हाथ ना डालें। और रिलायंस और भारती, चूंकि इन्होंने अभी अभी प्राइस हाइक किया है और काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रहे हैं मार्केट में, रिलायंस और भारती पर मिस्टर शाह काफ़ी बुलिश दिखे। बैंकिंग और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है वो दोनों अभी वीक दिख रहे हैं, इसीलिए मार्केट में बहुत कोई तेज़ी अभी इमीडिएट एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, ऐसा इनका मानना है। स्पेशलिटी केमिकल्स में भी इन्होंने कहा है कि बहुत ज़्यादा बुलिश ये नहीं है, सिर्फ तीन दो या चार कंपनियां ऐसी हैं जो अच्छा परफॉर्म कर सकती हैं। स्पेशलिटी केमिकल में अभी वो दम बचा नहीं है, धीरे धीरे कंसोलिडेशन हो रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के मामले में ये काफ़ी बुलिश है और मैं आपको बता दूं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर टाटा मोटर्स पे भी काफ़ी बुलिश है। पूरे ऑटो सेक्टर में अगर ये बुलिश है तो टाटा मोटर्स पे बुलिश है और बाकी किन्हीं स्टॉक्स में ज़्यादा बुलिश नहीं है। एक जो इम्पोर्टेंट आपको यहाँ पर न्यूज़ देखने को मिल रही है, Omicron spread widens travel curve tightens, मतलब ये जो ओमाइक्रन वायरस है जो साउथ अफ्रीका से आया हुआ बताया गया है और कोविड का म्यूटेंट है, ये और भी फैल रहा है। ट्रैवल पे रिस्ट्रिक्शंस ज़्यादा और ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ पर नॉर्वे का भी नाम अब आ गया है। Norway found two cases, Australia New South Wales confirmed a six traveller infected with new strain. तो ऑस्ट्रेलिया में आ गया है, नॉर्वे में आ गया है। फ्रांस ने ट्रैवल पे कर्व्स जारी कर दिए हैं, रेगुलेशंस जारी कर दिए हैं, जापान के एयरलाइंस ने जारी कर दिए हैं। यूएस प्रेसिडेंट जो बिडेन भी कुछ फ्रेश टेस्ट का रिक्वायरमेंट घोषित कर सकते हैं। इक्कीस लोकेशंस पर ये पहुंच गया है और यहाँ पर इसका एक छोटा सा मैप भी दिखाया गया है, देख लीजिए। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कमेंट्री कोरोमंडल इंटरनेशनल के बारे में। During a meeting with investors last week, management of Coromandel International Limited sounded positive on long term growth outlook. और इसमें कुछ और ख़ास बातें बताई गई हैं कि रॉ मटेरियल और फ्राइट का कॉस्ट कुछ दिनों में अगले नेक्स्ट टू क्वार्टर्स में थोड़ा कम हो जाएगा, तो इनकी प्रॉफिटेबिलिटी उससे बढ़ेगी। फिर इन्होंने ये भी बताया है कि हम बैकवर्ड इंटीग्रेशन कर रहे हैं और कैपेसिटी ऑगमेंटेशन कर रहे हैं। बैकवर्ड इंटीग्रेशन का मतलब समझना हो तो इस तरह समझिए कि हर एक कंपनी कुछ रॉ मटेरियल से अपना प्रोडक्ट प्रोडक्ट तैयार करती है और कई बार वो रॉ मटेरियल खुद भी ऐसा मटेरियल होता है जो कहीं और से आता है। तो अगर वो कंपनी खुद ही उस रॉ मटेरियल को फाइनल प्रोडक्ट के लिए जो कच्चा माल चाहिए, आपको रॉ मटेरियल चाहिए, वो भी खुद ही आपने तैयार कर लिया, तो इसको बोलते हैं बैकवर्ड इंटीग्रेशन। तो कोरोमंडल इंटरनेशनल ने बैकवर्ड इंटीग्रेशन किया है। इसके अलावा कुछ बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि इन्होंने एक कैपेक्स का पूरा लॉन्ग टर्म का प्लान बना रखा है और लगातार ही इनका कैपेक्स चलता रहता है, तो जाहिर है आने वाले समय में ये मार्केट शेयर भी कैप्चर करते रहेंगे। आपको मैंने दो तीन दिन पहले ही वीडियो में बताया था कि कोरोमंडल इंटरनेशनल काफ़ी एफिशिएंट मैनेजमेंट है, मुरुगप्पा ग्रुप की कंपनी है। एक निर्मल बंग का जो है रिसर्च छपा है, सेवन थर्टी सेवन रुपीज़ पर इस समय ट्रेड कर रहा है और टारगेट प्राइस जो है नाइन थर्टी फाइव रुपीज़ का है। तो आपने देखा कि इसकी प्रॉफिटेबिलिटी किस किस वजह से बढ़ सकती है। एक तो फ्लाइट में और रॉ मटेरियल के कॉस्ट में कमी आ रही है, फिर इन्होंने बैकवर्ड इंटीग्रेशन किया है, फिर कैपेसिटी एक्सपेंशन कर रहे हैं, तो प्रॉफिटेबिलिटी हर एक जगह से बढ़ रही है। Sulphuric acid expansion by point five million tons to reduce imports by forty fifty percent. तो सल्फ्यूरिक एसिड इस समय इसको मंगवाना पड़ता है, तो uh, अपना खुद ही इसने एक्सपेंशन कर लिया, बैकवर्ड इंटीग्रेशन कर लिया, जिसकी वजह से 40 से 50 परसेंट इंपोर्ट में इसके कमी आएगी। फिर अगले तीन सालों में, तीन से चार सालों में जो इसका कैश है वो 22 बिलियन से बढ़कर 29 बिलियन हो जाएगा। तो यहाँ से भी इसके, इसका पीई डेफिनेटली घटेगा। तो 2024 के लिए जो पीई यहाँ पर शो किया जा रहा है वो 12 है, जबकि इस समय 16 के आसपास ये पीई चल रहा है। इसका जो पीई है इस समय 16.27 है, जो कि घटकर 12.18 हो जाएगा 2024 में। तो आप जानते हैं पीई का घटना एक वेलकम साइन होता है और घटा हुआ पीई 12 जब 16 पर सेटल करेगा तो यहाँ से 30 परसेंट के आसपास का राइज डेफिनेटली इसमें देखने को मिलता है। और एक करीब करीब निर्मल बंग का भी टारगेट इतना ही है, ये लगभग 27 परसेंट के आसपास अपसाइड इसमें बता रहे हैं। एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए एडजस्टेड पीई को लेकर जो इन्होंने कैलकुलेट किया है, इसमें करीब करीब 27 परसेंट का अपसाइड निर्मल बंग ने बताया है अपने टारगेट में। देखिए, बिजनेस स्टैंडर्ड पर मैं एक पर्टिकुलर न्यूज़ के बारे में आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। देखिए, एक ड्रग बना है मोलनुपिरावीर। मोलनुपिरावीर को बनाया है मर्क ने अलॉन्ग विथ रिजबैक बायोथेराप्यूटिक्स। माना जा रहा है कि इससे हॉस्पिटलाइजेशन का रिस्क काफ़ी कम हो जाता है, डेथ का रिस्क काफ़ी कम हो जाता है और ये कोविड वायरस को टैकल करने में, उस, उससे सुरक्षा देने में काफ़ी सक्षम है। और इस ड्रग को उतारने के लिए, इंडियन मार्केट में उतारने के लिए, इसके क्लिनिकल ट्रायल के लिए पांच इंडियन कंपनीज ने इनको अप्रोच किया है। और वो कंपनीज कौन-कौन सी हैं? Doctor Reddy's lab, Torrent pharma, Emcure, Sun pharmaceutical और सिप्ला। तो इसलिए इन पांच कंपनियों पर आपकी, आपका ध्यान बना रहना चाहिए। और इसलिए आपने गौर किया होगा कि ये जितने भी स्टॉक्स हैं पिछले कुछ दिनों में काफ़ी ठीक ठाक इन्होंने परफॉर्म किया है। अब मैं आपको कुछ ऐसे बेट्स के बारे में बताऊंगा जिस पर कि ब्रोकरेज हाउसेस काफ़ी बुलिश हैं। तो यहाँ पर देखिए I T C, H U L, Britannia, good time to buy F M C G stocks. हालांकि क्वेश्चन मार्क है, लेकिन आपको पता है कि FMCG अभी इस समय सबसे निचले स्तर पर आपको मिल रहा है और यहाँ से बाउंस बैक करेगा तो एक बढ़िया गेन आपको दे सकता है। और ये तीनों ही स्टॉक्स ब्रिटानिया, ये जो आईटीसी, ब्रिटानिया और एचयूएल, ये तीनों ही अपने काफ़ी निचले स्तर पर मिल रहे हैं। यहाँ पर ये न्यूज़ देखिए, in the FMCG basket Britannia, Colgate Palmolive, HUL are on the shopping list of A K Prabhakar, head of research at IDBI Capital. यहाँ पर आईटीसी का नाम तो नहीं है, लेकिन ब्रिटानिया, कॉलगेट पामोलिव और एचयूएल, इन तीनों का नाम है। और ये तीनों अपने ठीक ठाक प्राइस पर इस समय मिल रहे हैं, अपने हाई से काफ़ी नीचे आ चुके हैं। देखिए, हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है और ये पैट्रन मेंबर्स के लिए है। बहुत ही नॉमिनल फीस पर हम इसका मेंबरशिप देते हैं। इस व्हाट्सएप ग्रुप में हम तीन फैसिलिटीज़ देते हैं। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप मेरे कॉन्टैक्ट में रहते हैं और वीक में एक बार आप मुझसे बात कर सकते हैं अपने स्टॉक्स के बारे में, अपने पोर्टफोलियो के बारे में, और यूनिक स्टॉक्स मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ। और इस व्हाट्सएप ग्रुप का जो लक्ष्य हमने रखा है पर क्वार्टर हर एक तीन महीने पर आपको 15 परसेंट का गेन अपने पोर्टफोलियो पर मिल जाए, ऐसा हमारा लक्ष्य है। और एनुअली हम 15 इंटू फोर यानी कि 60 परसेंट का गेन एक्सपेक्ट करते हैं। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा, मार्केट में काफ़ी उतार चढ़ाव रहता है, इसीलिए हमने इस गेन को खुद ही 40 टू 50 परसेंट रखा है, 60 परसेंट नहीं रखा है। लगे तो बता दूं कि म्यूचुअल फंड्स और जितने भी पीएमएस सर्विसेज हैं, इनका जो कैगर है, एवरेज कैगर, वो 15 टू 20 परसेंट पर एनम है, जबकि देखिए हमारा लक्ष्य यहाँ से डबल से भी ज़्यादा है। कुछ लोगों को ये शंका हो सकती है, कुछ डाउट हो सकता है कि क्या सचमुच मेरे गेन स्टॉक्स जो हैं वो 15 परसेंट पर क्वार्टर का गेन दे सकते हैं। तो मैं आपको कहूँगा पिछले पंद्रह, बीस, पचास, सौ वीडियोज़ जाकर मेरे देखिए, खुद इस बात का निष्कर्ष निकालिए कि मेरे जितने भी स्टॉक्स हैं उन्होंने किस कदर परफॉर्मेंस किया है। मेरे बहुत सारे स्टॉक्स ने पाँच पाँच सौ परसेंट तक की रैली दी है। मैं अपने मुंह से कुछ नहीं बोलूँगा, आप खुद ही जाकर चेक कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। ऐसे स्टॉक्स में JCT, alkyl amine, Hindustan foods, Gokul agro, ये थोड़े से थोड़े से स्टॉक्स में बता रहा हूँ, ग्लोबस स्पिरिट, इन सब में बहुत बड़ा धमाका हुआ है। तीन तीन सौ, चार चार सौ परसेंट के, पाँच पाँच सौ परसेंट तक के गेन मिले हैं। तो इन स्टॉक्स पर डेफिनेटली अपनी नज़र बनाए रखिए। और एक बार अगर आपने सुनिश्चित कर लिया है कि मेरा ये ग्रुप आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ, Top Share Ideas at the rate Gmail dot com, Top Share Ideas at the rate Gmail dot com email I D है। इस पर अपना नेम एंड मोबाइल नंबर मुझे सेंड कर दीजिए। मैं आपको एक लिंक भेजूंगा और जैसे ही उस लिंक पर वो नॉमिनल फीस पे कर देते हैं, इमीडिएटली आप उस ग्रुप के मेंबर बना लिए जाएंगे और 24 आवर्स के अंदर आपको सारे अपडेट्स मिलने लग जाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने मित्रजनों, परिवारजनों के साथ और सब्सक्राइब करिए। एक लाइक करने से आपका तो कुछ नहीं बिगड़ता है, लेकिन लेकिन हम जैसे लोगों को इससे काफ़ी इंकरेजमेंट मिलता है और हमारे वीडियोस का रैंकिंग भी अप होता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए, इसमें आपका कुछ नहीं जाता है। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मिलता हूं आप लोगों से इसी तरह के एक जबरदस्त वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।